आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई भी वीवो का फ़ोन और यहाँ पर आपको अपने वीवो के फ़ोन में प्रॉब्लम आती है, आपके फ़ोन में ब्लूटूथ वर्क नहीं करता है या फिर कनेक्ट नहीं होता है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला तरीका है, आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए। यहाँ पर आपको नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम अपडेट। सिस्टम अपडेट पर टच कर दीजिए। यहाँ पर चेक कर लीजिए, अगर कोई अपडेट आया है तो अपने फ़ोन को अपडेट ज़रूर कर लीजिए और यहाँ पर अगर कोई अपडेट अवेलेबल नहीं है तो आपको बैक आ जाना है। उसके बाद सेकंड स्टेप है, आपको नीचे स्क्रॉल करना है सेटिंग्स में। यहाँ पर आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा मोर सेटिंग्स। मोर सेटिंग्स पर आपको टच कर देना है। टच करने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने ये ऑप्शंस आ जाएंगे। आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट, इस वाले ऑप्शन पर टच कर दीजिए। तो यहाँ पर हम टच कर देते हैं। टच करने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स। यहाँ पर आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा, तो परेशान होने की कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको यहाँ पर। तो इस पर टच कर दीजिए। टच करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं वाईफाई, मोबाइल नेटवर्क, ब्लूटूथ से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम है तो यहाँ पर रीसेट सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिल जाता है आपको नीचे, इस पर आपको टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पर आप अपने फ़ोन का लॉक डाल दीजिए, यानी कि जो भी लॉक लगा रखा है तो हम डाल देते हैं। उसके बाद दोबारा से एक ऑप्शन आएगा नीचे रीसेट सेटिंग्स का, इस पर टच करिए और यहाँ पर आपके फ़ोन की सेटिंग्स रीसेट हो जाएंगी। तो यानी कि इससे सिर्फ आपकी नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट होंगी, कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा, तो आप इसे कर सकते हैं। ये सब करने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लीजिए और यहाँ पर आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी ठीक नहीं होती है तो हो सकता है आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम हो, तो वो आपको रिपेयर करानी पड़ेगी। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।